हे एवरीवन, मैं Priya, welcome back to the Priyaz Women's Corner. मैं अगेन आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक रक्षाबंधन डे टाइम मेकअप लुक लेके, और जो कि बहुत wearable and practical makeup look है। एंड ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा जस्ट बिकॉज कि मैंने इसमें इंक्लूड किया अपना सी टी एम रूटीन। तो सबसे पहले मैंने यूज़ किया है, ये है गुड वाइब्स का हनी ग्लो टोनर, और इसे स्प्रे करके मैं अच्छे से मसाज कर रही हूँ अपनी स्किन पे। देन मैं यूज़ कर रही हूँ ये है गुड वाइब प्लस की facial oil, mulberry facial oil है गाइस। एंड इसे दो तीन ड्रॉप लेके मैं अच्छे से मसाज करूँगी। एंड इसकी फ्रेगरेंस बहुत फ्रूटी और बहुत अच्छी है गाइस। एंड इसे अच्छे से अपने स्किन में एब्जॉर्ब करा लूँगी मसाज करके। एंड आप देखोगे कि मेरी स्किन बहुत ही नेचुरली हेल्दी एंड ग्लोई दिख रही है। देन मैं यूज़ कर रही हूँ ये है एन वाई बे का प्राइमर, और इसे अपने टी जोन एरिया पे लगाना है जिससे कि आपको पसीना नहीं आएगा और आपका मेकअप बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ ये है Lakme का लिक्विड परफेक्ट फाउंडेशन। ये ना बहुत लाइट कवरेज देता है, हल्का कवरेज देता है। ये डे टाइम मेकअप लुक है इसलिए मैंने इसे ही चूज किया फाउंडेशन के लिए। और इसे अपने फिंगर टिप की हेल्प से फैला के और एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड आउट कर दूँगी। और ये बहुत लाइट सी कवरेज देती है गाइज, आप देख सकते हैं। देन फिर मैं ये यूज कर रही हूँ ये है डार्लिंग इसाबेला की कंसीलर, और इससे मैं अपनी जो हल्की सी पिगमेंटेशन है या डार्कनेस है मैं उसको ही हाइड कर रही हूँ, और थोड़ा बहुत हाईलाइटिंग के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ इसको। क्योंकि ये डे टाइम मेकअप लुक है तो इसमें बहुत ज़्यादा हाईलाइटिंग नहीं चाहिए मुझे, एंड हल्की सी बस एक कवरेज चाहिए, हल्की सी हाईलाइटिंग चाहिए। और क्या होता है कि डे टाइम में अगर आप ज़्यादा फुल कवरेज मेकअप लगाएंगे तो बहुत जल्दी पता लगने लगता है लोगों को, और ये अच्छा भी नहीं लगता देखने में। इसलिए मैं एकदम लाइट सी कवरेज चाहिए और इसलिए मैंने हल्का हल्का लगाया है। फिर ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड आउट कर दिया है। देन मैं यूज़ कर रही हूँ ये है कॉम्पैक्ट, और उसी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से लेके जहाँ जहाँ मैं कंसीलर लगाया था वहीं वहीं उसको अच्छे से डैप डैप कर दूँगी, जिससे क्या होगा कि मेरा कंसीलर लॉक हो जाएगा, सेट हो जाएगा अपने प्लेस पे। और पूरे फेस पे मैं एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से अच्छे से लगा लूँगी कॉम्पैक्ट, जिससे कि मेरे पूरे फेस पे एक अच्छी कवरेज में मिल जाएगी और मेरा मेकअप सील भी हो जाएगा, लॉक भी हो जाएगा कॉम्पैक्ट की हेल्प से। देन मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे की काजल, और यहाँ मुझे आईलाइनर, एक शार्प आईलाइनर नहीं चाहिए थी, मुझे थोड़ा सा स्मजी लुक चाहिए था, इसलिए मैं काजल लगा रही हूँ और उसको स्मज आउट कर दे रही हूँ एक एंगुलर ब्रश की हेल्प से, और एक अच्छी सी आईलाइनर आपकी मिल जाएगी। आप देख सकते हो कितना अच्छा सा आईलाइनर लग गया है। मैंने आई मेकअप बहुत ही सिंपल रखा है, इसलिए मैं कोई आई शैडो पैलेट यूज़ नहीं कर रही हूँ। इसके लिए यूज़ कर रही हूँ मैं ये है मिनरल ब्लश पैलेट। और आपको क्या करना है कि धीरे धीरे कलर प्लेस करना है, ऐसा नहीं है कि आपको एक ही बार में बहुत सारा कलर प्लेस कर लेना है फिर ब्लेंड करना है, इससे आपका मेकअप लुक पैची हो जाएगा। एंड आपको तब तक ऐसा करना है जब तक कि आपको आपका डिज़ायर कलर नहीं मिल जाता, तब तक आपको प्लेस करना है, ब्लेंड करना है, प्लेस करना है, ब्लेंड करना है, ऐसा करना है। एक ही बार में आपको सब कुछ नहीं करना है।
उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ हल्की सी सिमर, चूँकि मुझे थोड़ा सा सिमर चाहिए था अपने आइज़ पे, पूरा मैट लुक नहीं चाहिए था, इसीलिए मैंने उसी में से अपना एक सिमर ब्लश लेके हल्का सा लगा लिया आईलिड पे। और आप देख सकते हैं कि ये हो गया मेरा सिंपल सा I look तैयार। Then मैं काजल लगा रही हूँ अपने हाफ़ आई लीड पे, फुल आई लीड पे नहीं लगा रही हूँ, आउट बाहर की तरफ वाले हाफ़ आई लीड में मैं काजल लगा रही हूँ और धीरे धीरे करके लगाऊंगी, चूँकि वो ना बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जाना चाहिए, आपको वो लेस लाइन पे ही मुझे काजल रखना है। फिर एक एंगुलर ब्रश की हेल्प से उसे अच्छे से स्मॉज आउट कर लूँगी। और आप देखेंगे कि मैं धीरे धीरे छोटा छोटा स्ट्रोक में इसको कर रही हूँ, चूँकि मुझे काजल नहीं फैलाना है, अपने लोअर लेस लाइन तक ही रखना है। Then उसको मैं बाहर की तरफ विंग निकालने वाली हूँ, इसमें हल्का सा आप देख सकते हैं। धीरे धीरे करके मैं उसी काजल से हल्का सा विंग निकालूंगी, चूँकि एक हल्की सी विंग वाली लाइनर वाली इफेक्ट है मेरे आइज़ में। एंड धीरे धीरे करके मैं अपना अच्छा सा एक विंग निकाल चुकी हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक आया है I look का, बहुत सिंपल सोबर। और then मैं यूज़ कर रही हूँ यह मिस रोज़ का पैलेट, उसी में से दो ब्राउन कलर को लेके मैं कंटूर कर रही हूँ। और गाइज़ अगर आपको ये मेकअप लुक अब तक अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। एंड अगर आप नए हैं, फर्स्ट बार मेरी वीडियोस को देख रहे हैं तो आप मुझे कर सकते हैं सब्सक्राइब। Then उसके बगल में बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिए, जिससे कि आपको आगे नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और हाँ गाइज़, इसमें मैंने छोटा सा ब्रश इसलिए यूज किया चूँकि ये एक बिगनर फ्रेंडली हो जाएगा। बिगनर्स को क्या होता है कि बड़े ब्रश के साथ अपने कंटूर करने में थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, प्रोडक्ट इधर उधर लग जाता है, इसलिए मैं इसमें छोटे ब्रश के साथ करके दिखा रही हूँ कि आप छोटे ब्रश के साथ भी अच्छे से आ, कर सकते हैं, चूँकि इससे हाथ बैलेंस होता है, प्रोडक्ट भी कम कम लगता है, धीरे धीरे लगता है, जिससे कि आपका मेकअप मैसी नहीं होता। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से मैं कंटूर कर चुकी हूँ। Then मैं करने जा रही हूँ रिवर्स कंटूर, और उसी में से ये बनाना शेड लेके अपने उसी स्पॉन्ज की हेल्प से आ, रिवर्स कंटूर कर लूँगी, जिससे क्या होता है कि नीचे कुछ थोड़ा बहुत फैल गया हो तो वो सही हो जाएगा और आपका कंटूर बहुत शार्प दिखेगा और बहुत अच्छा दिखेगा। आप देख सकते हैं कंटूर कितना अच्छा, कितना शार्प दिख रहा है रिवर्स कंटूर करने से, एंड इससे आपका मेकअप भी बहुत अच्छा दिखने लगेगा। उसके बाद मैं लगा रही हूँ ब्लश, और ब्लश के लिए मैंने उसी पैलेट को यूज़ किया है, मिनरल ब्लश पैलेट, और उसमें से वही सिमर वाला शेड लेके अच्छे से ब्लश लगा लिया। अगर आपको लगता है कि आपका ब्लश ज़्यादा लग गया है तो आप अपने उसी कॉम्पैक्ट वाले ब्रश से फिर से ऊपर से आप डस्ट ऑफ कर सकते हैं और आपका लुक हो जाएगा तैयार। Then मैं यूज़ करने जा रही हूँ ये है मास्टर क्रोम हाइलाइटर, इसी से मैंने अपने ब्राउबोन को हाईलाइट किया फिंगर की हेल्प से। और गाइज़ ये बहुत सटल हाइलाइटर है, डे टाइम के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, इसलिए मैंने इसी हाइलाइटर को चुना है। फिर मैं कर रही हूँ अपने इनर कॉर्नर को हाईलाइट, और मैं हाईलाइट करने के लिए एक छोटू से ब्रश से अपने आईलिड पे भी जहाँ तक मैंने काजल नहीं लगाया है वहाँ तक मैं उसे हाईलाइट कर रही हूँ।
एंड then आप, मैं लगा रही हूँ लिपस्टिक। यार लिपस्टिक ना बहुत मैंने मेहनत करी है इस लिप सेट को पाने के लिए और इसमें मैंने तीन कलर की लिपस्टिक को मिक्स करके अपना डिज़ायर कलर बनाया है। सबसे पहले मैं लगा रही हूँ लैक्मे की ये पिंक कलर की लिपस्टिक। देन उसके यू ऊपर यूज़ करूँगी मैं, ये है ब्लू हेवन की लिपस्टिक ऑरेंज कलर की, जिससे क्या होगा कि पिंक पे मैंने ऑरेंज लगाया तो ये रेड शेड मिल गया मुझे, ऑरेंज रेड कलर है जो कि बहुत खूबसूरत है गाइज़। और ये आपके लिए ट्रिक है, अगर आपके पास रेड लिपस्टिक नहीं है तो दो कलर मिक्स करके आप आराम से ये रेड कलर बना सकते हैं। देन मैं उसके ऊपर यूज़ कर रही हूँ, ये है रिमेल की मेरी लाइट कलर की न्यूड पिंक कलर की लिपस्टिक। उसके ऊपर मैंने रेड कलर के ऊपर ये लिपस्टिक लगाया है और मेरा बन गया जो मुझे कलर चाहिए था लिपस्टिक का, वो कलर मैंने पा लिया है। और आप देख सकते कितना खूबसूरत लिपस्टिक बन गया मेरा। एंड ये तीनों लिपस्टिक है गाइस जिसे मैंने अपना ये लिप सेट बनाया है, वही मेरा तीनों लिपस्टिक है। आप भी इस तरह से मिक्स एंड मैच करके अपनी बहुत सारे सेट तैयार कर सकते हैं अपने लिए। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ, ये है मेकअप सेटिंग स्प्रे, और उसे स्प्रे करने के बाद स्पंज से अच्छे से डैप डैप कर लिया है ताकि सारा पाउडरनेस ख़त्म हो जाए। फिर मैं लगा रही हूँ ये बिंदी। गाइस आप बताइएगा कि ये बिंदी मुझ पर कैसा लग रहा है कमेंट के थ्रू। एंड उसके बाद मुझे वो अच्छा नहीं लगा, फिर मैंने अपने साड़ी के मैच से ये बिंदी लगाया है। एंड ये है गाइस मेरा फाइनल लुक, और आप देख सकते हैं कि ये लिपस्टिक मेरे साड़ी से कितना ज़्यादा मैच कर रहा है। अगर आपके पास आपका परफेक्ट सेट नहीं है तो आप अपने लिपस्टिक के साथ इसी तरह से मिक्स एंड मैच करके अपने लिए एक परफेक्ट सेट बना सकते हैं। एंड आपको ये रक्षाबंधन डे टाइम मेकअप लुक कैसा लगा गाइज? अगर आपको अच्छा लगा होगा तो ऐसा नहीं कि आप रक्षाबंधन पे ही कभी भी इसे डे टाइम किसी भी फंक्शन में या फेस्टिव में आप इसे कैरी कर सकते हैं। ये बहुत ही वेरेबल मेकअप लुक है गाइज। एंड अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे लाइक कर दीजिएगा। अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को भी बजा दीजिएगा ताकि मेरी आगे वाली आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और मुझे बहुत सारा कमेंट कीजिएगा और वीडियो पूरा एंड तक देखने के लिए thank you so much, bye bye, love you all.